हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel legal help in Hindi में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि राष्ट्रपति द्वारा मृत्युदंड को माफ़ करने का क्या प्रोसीजर होता है। भारतीय संविधान ने लोगों को बहुत से अधिकार दिए गए हैं और उनके लिए कुछ कर्तव्य भी बनाए गए हैं। जब कुछ लोग दूसरे लोगों के अधिकारों को छीनने की कोशिश करते हैं तो उनके लिए संविधान में दंड का प्रोविज़न भी किया गया है। ये दंड मृत्युदंड से लेकर आजीवन कारावास या फिर कुछ सालों की सज़ा के रूप में हो सकता है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि भारत के राष्ट्रपति द्वारा फांसी की सज़ा या मृत्युदंड को माफ़ करने का क्या प्रोसीजर है। जानेंगे, शुरू से आखिर तक जुड़े रहिए इस वीडियो के साथ। हमारे भारतीय संविधान के अंदर आर्टिकल 72 में हमारे राष्ट्रपति को उन व्यक्तियों को क्षमा करने की शक्ति दी गई है जो कि कुछ अपराधों के लिए दोषी पाए जाते हैं, जैसे कि कोई जघन्य अपराध के लिए उन्हें मृत्युदंड मिला हो या फिर सैन्य न्यायालय द्वारा कोई दंड दिया गया हो या फिर किसी अपराध के लिए उन्हें दंड दिया गया हो। राष्ट्रपति सज़ा को माफ़ कर सकता है। इस प्रोविज़न में राष्ट्रपति आरोपी को आरोपों से मुक्त कर देता है या फिर सज़ा को कम कर सकता है। इसमें राष्ट्रपति सज़ा को कम कर देता है, जैसे कि मृत्युदंड की सज़ा हुई हो तो उसे आजीवन कारावास में बदल देता है। इसके अलावा दंड की अवधि का रिमिशन भी कर देता है। इसमें राष्ट्रपति दंड की प्रकृति में परिवर्तन किए बिना उसकी अवधि को कम कर देता है, जैसे कि पाँच साल के कठोर कारावास को दो साल का कर सकता है या फिर सज़ा पर विराम लगा देना। राष्ट्रपति को ये अधिकार होता है कि जिस अपराधी को मेन सज़ा मिली है वो कुछ स्पेशल कंडीशन में, जैसे कि शारीरिक अपंगता है, गर्भावस्था है, उसके दौरान उसकी सज़ा पर रोक लगाई जा सकती है। राष्ट्रपति किसी दंड का सस्पेंशन भी कर सकता है ताकि व्यक्ति क्षमा याचिका के लिए अपील भी कर सके। चलिए अब बात करते हैं कि भारत में मृत्युदंड देने का क्या प्रोसीजर होता है। भारत में ऐसे बहुत ही कम मामले होते हैं जिसमें कि मृत्युदंड की सज़ा दी जाती है। सेशन कोर्ट में जब मुकदमे की सुनवाई होती है तो सेशन जज को फैसले में ये लिखना पड़ता है कि मामले को दुर्लभतम यानी कि रेयरेस्ट ऑफ द रेयर क्यों माना जा रहा है। सेशन जज द्वारा दी गई मृत्युदंड की सज़ा तब तक वैध नहीं है जब तक कि इसे हाई कोर्ट में मंजूरी ना मिल जाए। भारतीय संविधान के अंतर्गत ये व्यवस्था है कि किसी भी अपराधी के साथ किसी भी दशा में अन्याय नहीं होना चाहिए।
इसी कारण से यदि किसी व्यक्ति को निचली अदालत में सज़ा सुनाई गई है तो उस अपराधी को यह अधिकार दिया गया है कि वो व्यक्ति ऊपरी कोर्ट में जा सकता है, यानी कि वो राज्य के हाई कोर्ट में अपील कर सकता है। और अगर वहाँ भी उसे ऐसा लगता है कि उसके साथ न्याय नहीं हुआ है तो वो सर्वोच्च न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट में अपनी शरण ले सकता है। लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट ने सज़ा सुना दी है और वो फाइनल ही रहेगी, अगर सुप्रीम कोर्ट ने किसी को मृत्युदंड की सज़ा दी है या फिर निचली अदालत की सज़ा को ही बरकरार रखा है तो फिर सज़ा में सिर्फ राष्ट्रपति ही चेंजेस ला सकते हैं। इसके लिए जब किसी मामले में किसी अपराधी को सुप्रीम कोर्ट में कोई राहत नहीं मिलती और उसकी फांसी की सज़ा बरकरार रहती है, या ऐसे कोई मामले जिसमें कि खुद सुप्रीम कोर्ट ने दोषी को फांसी की सज़ा दे दी है, तो वो व्यक्ति सीधे राष्ट्रपति के दफ्तर में अपनी याचिका को लिखित रूप में भेज सकता है। राष्ट्रपति के पास दया याचिका दाखिल करने का प्रोविज़न भारतीय संविधान के आर्टिकल 72 में दिया गया है। अपराधी अपने राज्य के राज्यपाल को भी दया याचिका भेज सकता है, जबकि राज्यपाल को प्राप्त होने वाली याचिकाएं जो सीधे गृह मंत्रालय को ही भेज दी जाती हैं। लेकिन हमें ये चीज़ ध्यान रखनी होगी कि राज्यपाल के पास इतनी शक्ति नहीं होती कि वो किसी व्यक्ति के मृत्युदंड की सज़ा को माफ़ कर सके। ऐसी शक्ति सिर्फ राष्ट्रपति के पास ही होती है। राष्ट्रपति ही किसी अपराधी की सज़ा को माफ़ कर सकता है। ये याचिकाएं अपराधी अपने वकील के थ्रू या फिर परिजनों के जरिए भेज सकते हैं। इसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने राष्ट्रपति की क्षमादान शक्ति के लिए कुछ गाइडलाइंस भी जारी की हैं, जिसमें कि सबसे पहले है, दया की याचिका करने वाले व्यक्ति को राष्ट्रपति से मौखिक सुनवाई का अधिकार नहीं है। दूसरा ये कि राष्ट्रपति एविडेंस पर दोबारा से अध्ययन कर सकते हैं और उस पर अपना विचार विमर्श भी कर सकते हैं। तीसरा ये कि राष्ट्रपति इस पावर का इस्तेमाल मंत्रिमंडल के परामर्श से ही करेंगे। चौथा ये कि अगर राष्ट्रपति को ये लगता है कि अपराधी की सामाजिक परिस्थिति इस तरह की है कि उसके परिवार को उसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, या फिर किसी और दूसरे ग्राउंड पर राष्ट्रपति सज़ा को कम कर सकता है, फांसी की सज़ा को उम्र कैद में बदल सकता है या फिर उसे सज़ा के रूप में भी बदल सकता है। पांचवा ये कि राष्ट्रपति को अपनी पावर का इस्तेमाल करने के लिए सुप्रीम कोर्ट के किसी भी निर्देश का पालन करना ज़रूरी नहीं है और राष्ट्रपति के इस निर्णय की कोई भी न्यायिक समीक्षा भी नहीं की जा सकती। छठा ये कि एक बार जब राष्ट्रपति दया याचिका को रद्द कर देते हैं तो दूसरी याचिका को दायर नहीं किया जा सकता।
भारत में अब तक चौदह राष्ट्रपति चुने गए हैं और सबने अपने अपने हिसाब से याचिकाओं का निपटारा किया है। भारत की पहली महिला राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल ने सबसे ज़्यादा दया याचिकाओं को स्वीकार किया था। उन्होंने कुल तीस फांसियों को माफ़ करने का रिकॉर्ड बनाया था। देश में सबसे ज़्यादा चौवालीस दया याचिका खारिज करने का रिकॉर्ड पूर्व राष्ट्रपति आर वेंकट रमन के नाम है और आर वेंकट रमन के बाद सबसे ज़्यादा दया याचिका खारिज करने वाले राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी हैं। उन्होंने 28 दया याचिकाओं को खारिज किया था। तो फ्रेंड्स, ये था आज का हमारा वीडियो। उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे कि किसी व्यक्ति को सज़ा किस तरह से सुनाई जाती है और वो सज़ा के खिलाफ किस तरह से राष्ट्रपति के सामने अपील कर सकता है और राष्ट्रपति उस अपराधी की अपील को किस तरह से फैसला लेते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक करिए, शेयर करिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करिए, क्योंकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगी आपको उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच.